असलाम अलेकुम तिंकर स्टेंग के साथ आज हम आपको explain करने जा रहे हैं विज्वाल प्रोग्रेमिंग विज्वाल प्रोगेमिंग सीस्वार वन वान का chapter नमबर 90 without इनी डिले हम स्टार्ट करते हैं because time का मैं हमारे पास और हम चाहते हैं कि जादा से जादा कॉंटेंट हम इस वीडियो में कावर कर लें तो सबसे पहले हम चलते हैं chapter 19 के topic की तरफ मैं सिर्फ main points पर highlight करूंगी और explain करूंगी ताकि आपको paper अच्छे से कावर हो जाए अच्छा सबसे पहले हम यहां पढ़ते हैं doc panel के बारे में what is doc panel आप यहां देख सकते हैं screen पर doc panel आपको शोग हो रहा है यह बहुत सारी आपके बस कुछ applications होते हैं जिसमें doc panels यूज हो रहा होता है windows WPF-based application में actually doc panel यूज है लेयाउट करने के लिए आपके different categories put कर देते हैं यहां पर for example कोई different elements put कर देते हैं और पूरा option डॉक पैनल पर create कि जाता है अगर आपने visual studio code के application देखी हो तो वहां पर भी doc panel यूज होते है इसके लावा मैं यहां को शो कर रही हूं एक साइट साइट यहां पर हमारे पास शो हूआ है Microsoft OneNote का पूरा एक सब्सक्राइब कर दोग पैनल यह बहुत सारी आपकेशन होते हैं यह बहुत सारी आपकेशन होते हैं आपके यूज हो रहा है आपका यह doc panel राड़ी होता है हम कोडिंग पे जादा दवज्जा नहीं देंगे बाद स्टिल हम आपको तोड़े बात बता देतेंगे जिस तरह से ग्रेड की हम हेडिंग यूज करके उसमें रोस को डिफाइन करते हैं रोड़ डेफिनेशन के फंक्शन से और कॉलम डेफि से शोगी रोज हमने रोड़ डेफिनेशन से शोगी और कॉलम ने कॉलम डेफिनेशन से जोगी अच्छा जब हमने सेल और रोज नहीं होती है तो उसका डिफॉल्ट होगा वह उपर आएगा और जिसका जादर कम होगा वह नीचे जाएगा ठीक हो गया इस अब इस लक्ट्र में जादा आपको इस जादा आसी कोई खास चीज नहीं है बाट हमें रोज पैं और कॉलम बहुताया था कि इस तरह से एकर हम रोकु इस पैं करना चाहरें इस तरह से राव में हम मजीद डालना चाहरें तो हम इस तरह से डाल सकते हैं यह भी हमारे पास स्टार साइजिंग का हमारा कुछ रहना जाए स्टार साइजिंग जी यहां हमारे पास इस लेक्चर में स्टार साइजिंग का यहां जिकर रहे हैं इसको आप हाइलाइट कर लेते हैं यह आप हाइलाइट कर लें स्टार साइजिंग क्या होती है इस्टार साइजिंग करते हैं अकर हमारी राउस के कॉलम से स्टार साइजिं यह हमारा इंट्रड्यूस हुआ है और फिर हमारे पास गिलर्ट इस्प्लेटर हो गया ठीक है थोड़ा सा आप ग्रेट करें थोड़ी सी कोडिंग देख सकते हैं ताकि आपका पेपर पास आउड़ जाए अब हम चलते हैं लेक्चर 20 की तरफ यहां लेक्चर 20 में आपके पास वही चीज रिवाइस हुए भी है आपके पास डिफरेंट ग्रीडिंग्स दिखाई भी है यहां पर किस तरह से आप डिफरेंट बेज में ग्रेट्स बना सकते हैं ग्रेड़ स्प्लिटर क्या होता है जो वह उनकी विट तरहाइट सेम रहे जबके उनकी लेंथ जो है ग्रेड़ स्प्लिटर की वज़ा से अगर चेंज होती है उनकी विट तरहाइट को कोई फैक्ट ना उसके बाद आजाते है इस शेयर इसकोप सेट तो कॉन सी प्रपरटी यूज होती है अगर जब साइस ग्रो इसके बाद हम चलते हैं कॉंटेंट ऑफ्रो बंतर पर चरफ यहांप कॉंटेंट ऑवर्फोल की डायग्राम बेर करका बहुत बना रहे उसमें कॉंटेंट law नों भी हो सकता है तो कॉंटेंट ऑवर्फो चेली चीज़ा यूज इन रिपिंग यूज के लिए दे इसक्रों क्लिपिंग की टेक्स ब्लॉक और एक्सिस टेक्स में तपोर्ट की जाती है अच्छा यूजरी टेक्स ट्रिमिंग ननो भी होती है या फिर उसको हम चेंज करते हैं यह पारग्राफ इंपॉर्टेंट यह देख लीजेगा क्लिपिंग इस टेफॉर्ट भी हमारे पास यह भी इकडिपिंग के बादे में बताएब है कि यह default behavior e clip to bounce और फाल्स है तो यह इस तरह से शुरू होगा अच्छा उसके हाद है all your elements have clip to bounce जितने बहीं elements यूज होंगे इसका clip to bounce जरूर होगा control can also draw outside of the window or page clipping is done before renders transform यह भी आपने याद रखना है कि clipping कभ हो ती render transform से पहले हो जातीं बाद में यह र्रिंक बैक नहीं होती तो इसलिए हमें इस बात का खेयार रखनें हैं आप आप कार्ड गेंम की एक्जेमपल दी वह अगर इसका लें की इसका स्ट्रेच नन कर दें तो तो उसका सिर्च कुछ फिल कर दें तो किस तरह से फॉर्म होगा उनिफॉर्म टू फिल कर दें तो किस तरह से आपके पस डूँगा उसके बाद आजाते हैं आगे के तरह यह वाली भी यह पॉइंट याद रखे या या आसकता है कि कार्ड गेम्स में किस चीज़ की जबरूत है तो कार्ड गेम नीज स्केलिंग इस लेक्टर से हमारे पास अत्रही है उसके बाद आप हाँ पर आपकेबस सिफॉर्ट पैनल यूज हुआ हैं किस तरह से करते हैं विजुल स्चेयो के से हमने इंटरफेस बनाना आपको तक है गए किस तरह से इंटर-फेस बना सकते हैं और इंडिष की सारी इसक्रें आखे लेक्ट्र 20 अब आगए हम लेक्ट्र 21 की तरफ इसमें आपके पास ग्रेट्स को मजीद एक्स्प्लेइन किया गया है कि अगर हमें किसी चीज को लेश में अटैच करने तो इस लेयाओ लेश ग्रेट्स बाइडर आईडिया है यहां पर जाएडर काज़े कर रहा है उसके बाएड़ दोबारा चलते हैं हम आगे यहां पर कोडिंग इस पूरे लेयर के लिए जिसके हम एग्णोर कर देंगे अच्छा अब यहां आजाएं एवेंड्स की तरफ एवेंडन्स क्या होते हैं रूटole इवेंड्स क्या होते हैं बीसिकली रूटएट एवेंड्स ही होते हैं कि आपके पास है जेंफरीन हाल यह हम्डीक हैं कि क fools में माउस माउच िस्टाइलडिस हुज रहे हैं, यह वो हालो हुजिन अब डॉटेड९चण करते हैं, स्थीले। कि तो उसे हैं कि ऐसे क्ों करने हैं, ब आक 午擊स। इसके इलावा हमारे पास इसमें रिपेंडेंसी प्रॉपर्टी का कॉंसेप्ट यूज होता है और हम इस तरह से इसको डील करते हैं तो यह वाला परग्राफ बहुत इंपॉर्टन एक्जैमिनेशन पॉइंट ऑफ यूज है कि यह इवेंस बता रहे हैं अगर बटन में है उस पहले हमारे पास इसको भी हम हालाइट कर लेते हैं कि फ्यूचर में हमारे यह यूस्टू होगा हमें एक्जैम पॉइंट ऑफ इंपॉर्टन है यह तो हम इसे भी हैलेक्ट कर लेते हैं अच्छा यहां पर आयवा है कि रूटिंग स्ट्रेजी इसको इंक्लूड होती है तुण करती है बहुत इंपॉर्ट ग्राहिए और यह याद रखने और यिसके पाद इसरी है में बावारा इक्रं Greek टूर्च пр люди भेल इसके बाद डायरेक्ट और हमारे पास तीसरे कि अच्छा पड़िज मों कौे हरे और इंट्रस के लिए अउसके सट्रीम्स घंड़ डिक्सक्ट्रेंस। करते हैं पुर। रूट सब्सक्राइबदाने लिए जान फिपनगी भावग मौस स्वेशन weas weasle कषा है सब्सक्राइबदामें इनुटबर्जिट जो 42 रॉमीड तनुर एस बार सब्सक्राइब्ण हैं आफटर काउंटर फिसा महिखता है यह रहे हैं यह अवाहले। कि यह उसके पास बाद प्रहीं के बारा में आपके पाता हुआँ यह सूर्स टू रूट और अर्मार्स बॉब्लेंट सब्सक्राइब लिसक्त बॉलीं इवन तो वह वह भॉल्विंट Ilो वह स्ट्रेट्रीजी आपके तो इस बॉलीं इवन ठीक हो गया अब उसके बाद हम ने तर्फियू में पहले हमारे पास यृविट इवेंट गदल प्रिफेक्स यू अपर्फेक्स कोना यसा मतल läh I न Alors हमें पता चल मोज मुवर तो इस तरह भी हम याद रखना ह Sinn अब हम दुबारा चलते हैं चैप्टर 22 की चैप्टर 22 में हमारे पास पहले हमें वह कोड गिवन है जो हमने लास्ट लेक्चर से हमने पढ़ा है उसके बाद हम आगे इवेंच की तरफ जाएंगे अच्छा भाई लेट्स काओ ओग्स काओ तैयिसा सब्सक्राइफन्स के लिए उसके लिए atelyk इनहें के अजाएंग हैं और कि चलते ह्रू ईक्ष़ार चलते हैं और शेपयों रब को एसके झावle यू ओश्चा तेस्क्राइब उसक्राइब उसक्राइब कि तो कि ना झाफ सब्सक्राइब करने दोण पर अप्रलय चाहँ कि नाया के उन्हीं भाल एक है कापस्राइब जलता है थेने उसक्रा थे-., दो पवध यह मैं specular arguments भी content contains above or you can use keyboard device is key down to event check if left or right alt is down etc अगर हमारे पर्स different keys की परने हैं तो हम यहां पर एक हमारे पास keyboard device इसकी down का property है जो यूस हो सकती है अच्छा पहरे हमारे पास mouse event को discuss करें mouse events are mouse enter and mouse leave to create roll over effect however the preferred way is to use trigger with this mouse over property mouse events में हमारे पास mouse enter mouse leave यह है उसके इलावा भी बहुत सारी properties are mouse move preview mouse move इस तरह से सारी properties events आपको mouse के बता होने चाहिए माउस आप different ways में mouse left button down mouse right button down आप different ways में mouse use करते हो जिद्धी possible events occur हो सकते हैं वो हमारे पास यहां list down हुए है अच्छा जी कुछ रहना जाए इस बात को याद रहे कि माउस event के arguments देख लें माउस event के फाइफ प्रॉपर्टीज है फाइफ प्रॉपर्टीज है फाइफ प्रॉपर्टीज है जो के क्या है वो मैं आपको highlight भी कर देती हूं ताकि आपके याद रहे यह बात माउस event में हमारे पास यह फाइफ आग्यमेंट्स है यह बहुत important exam a point of view से माउस event में हैं माउस left button right button middle button or x button one and x button two फाइफ आग्यमेंट्स अब्गाने माउस बटन के आजाते हैं उसके ड्राइग और ड्रॉप के भी हमारे पास events है यहां लिखे आपको पास मिल जाएंगे drop यह हमारे पास यह भी मैं आपको highlight कर देती हूं जितने भी events में preview लगावे तर्णलिंग का event है यह आपने याद रखना है आपको पास यह exam में बात पूछी जा सकती है उसके बाद हमारे पास stylus यूज होता है और stylus के भी यहां पर हमारे पास जो है विंस है इस्ताइलिस क्या होता है stylus एक माउस की तरह पॉइंटर होता है मैं अभी फिलहाल भी stylus यूज कर रही हूं और stylus वह उसकी resolution हाई होती है और उसके जरीए हम easily जो है वह हाई resolution में इन एर भी वह आपका काम करता है तो भाई यह stylus की भी events होते हैं जो basic touch events होते हैं वह आजाते है stylus में basic touch events कौन से होते है basic touch events होते है basic touch enter, touch leave, touch move, preview, touch down, preview touch यह हमारे पास कुछ basic touch events यहां पर subscribe होई मैं तो भाई with multiple fingers events for each finger separately for first finger mouse events are generated as well अभी के बार आपको आपने दिखाऊगा एक finger multiple finger use होते हैं अगर आपको zoom in or zoom out करना है तो आपका बस touch phone में भी आप इसके example तो तो two fingers use करते हैं तो इसके लिए different events होते है अच्छा यहां पर some notebooks होते हैं different notebooks like macbook होते है different laptops होते हैं उनकी touch points के simultaneous ज़रूरी नहीं है सारे touch events और सारे events वह सेम हो silver light है for example silver light 4 जो है वो support नहीं करता किनको कुछ touch events हैं जो silver light 4 support नहीं करता तो यह भी आपने याद रखनी बात अच्छा उसके इलावा कुछ मिस्ट नहीं हुआ है स्टाइलिस के जो availability है यह आपको पता होना चाहिए यहां पर लिखाए there are available all windows 7 आपके पस windows 7 में स्टाइलिस के availability है उससे पहले वाली window पर आप स्टाइलिस से वर्क नहीं कर सकते हैं तीक हो गया अब इसके लपात आपके पास कुछ ऐसी चीज़ नहीं है जो रह गई है इस lecture से तो इस lecture के लिए इतना ही है बस इसके events important है इससे आप याद रखिए कौन कौन से events यूज हो रहें और प्रिव्यू का keyword याद है कि प्रिव्यू के keyword से वह event tunneling में आ जाते हैं thank you so much